आज थोड़े भारी दिल से आपसे बात कर रहा हूँ पिछले कुछ हफ्तों में बहुत सारी बाते आई मन में कहने के लिए लेकिन हर तरफ इतनी नेगेटिविटी है कि समझ में नहीं आता है कि क्या बोलू किस से बोलू कितना बोलू देखिए स्टार्ज भले ही हम कहलाते हैं लेकिन बॉलीवुड को आपने अपने प्यार से बनाया है हम सिर्फ एक इंडस्ट्री नहीं है हमने फिल्मों के जरिये हमारे देश के कल्चर हमारी वैल्यूज को दुनिया के हर कोने तक पहुंचाया जब-जब जब-जब हमारे देश की जनता के सेंटिमेंट्स की बात आई जो भी जैसा भी आप महसूस कर रहे थे इतने सालों से फिल्मों ने उसे ही दिखाने की कोशिश की है चाहे वो एंगरी यंग मैन वाला अंकरोश हो या फिर करप्शन हो गरीबी हो बेरोजगारी हो हर इशू को सिनिमा ने अपने तरीके से दिखाने की कोशिश की है ऐसे में अगर आज आपके सेंटिमेंट में गुसा है तो वो गुसा भी हमारे सर माते पर है सुशान सिंग राजपूत की सड़न डेथ के बाद से ऐसे बहुत से इशूस सामने आए हैं जिन्होंने हमें भी इतना ही दर्द दिया है जितना आप सब को और इन मुद्दों ने हमें अपने खुद के गिरेबान में चापने को मजबूर किया है हमारी फिल्म इंडस्ट्री की ऐसी बहुत सी खामियों को देखने को मजबूर किया है जिन पे ध्यान जाना बहुत बहुत ज़्यादा जरूरी है जैसे नर्कॉटिक्स और ड्रग्स के बारे में आजकल बात हो रही है मैं आज दिल पे हाथ रखके कैसे आप से जुट बोल दू कि ये प्रॉब्लम एक्जिस्ट नहीं करती जरूर करती है वैसे ही जैसे हर इंडस्ट्री पर हर प्रोफेशन में होती होगी पर हर प्रोफेशन का हर इंसान उस प्रॉब्लम में इंवॉल्ड हो ऐसा ऐसा नहीं हो सकता ऐसा थोड़ी होता है Drugs is a legal matter और मुझे पूरा विश्वास है कि हमारी law enforcement, authorities और courts इस पे जो भी जाच, जो भी action ले रही है वो बिलकुल सही होगा और मैं ये भी जानता हूँ कि फिल्म इंडस्ट्री का हर इंसान उनके साथ पूरी तरह corporate करे पर प्लीज हाँ जोड़ के कहता हूँ ऐसा तो मत करो ना कि पूरी की पूरी इंडस्ट्री को एक ही बदनाम दुनिया जैसी नजरों के साथ देखने लगो ये सही नहीं है ये तो गलत है ना मुझे पर्सनली हमेशा से मीडिया की ताकत में बहुत विश्वास रहा है हमारा मीडिया अगर सही मुद्दे सही वक्त पे ना उठाए तो शाहिद बहुत से लोगों को ना आवाज मिलेगी ना इंसा मैं मीडिया से तहे दिल से रिक्वेस्ट करना चाहता हूँ कि वो अपना काम अपनी आवाज उठाना जारी रखे लेकिन प्लीज थोड़ा सेंसिटिव नी क्योंकि एक नेगेटिव न्यूज किसी इनसान के सालों की रेपुटेशन बरसों की कड़ी मेहनत को बरबाद करके रखतेगा और आखिर में आप पैंस आप लोगों को मेरा यही मेसेज है कि यार आप सब नहीं तो हमें बनाया है आपका विश्वास जाने नहीं देंगे अगर आपको कोई नाराजगी है तो हम और महनत करेंगे अपनी खामियों को दूर करने की आपका प्यार और विश्वास जीत के रहेंगे यार आप हो तो हम है बस साथ निभाए रहना साथ बनाए रखना बस तैंक यू थैंक यू गजा